हेलो व्यूअर्स, मैं हूं सरताज सर और आप देख रहे हैं सरताज सर की क्लास। सो गाइस, आज रविवार और एक बार फिर से मैं आपके लिए लेकर आया हूं Sunday comment box doubt class की एक और कमाल की वीडियो। बाहर मौसम बहुत जबरदस्त हो रहा है, ठंड सी बढ़ गई है, बारिश वारिश हो रही है और शूट करते हुए कमाल का मजा आ रहा है इस वक्त। तो वक्त का फायदा उठाता हूं, आपके प्यारे प्यारे कॉमेंट्स पढ़ता हूं और उनके जवाब देता हूं हमेशा की तरह। पहला कमेंट ले लेते हैं। पहला वाला है रश्मिता का, लिखा है डू यू अफ्रेड या are you afraid. Sir जी कौन सा सही है? तो रश्मिता दोनों ही सही है अपनी अपनी जगह पे। एक में afraid as a noun use हुआ है, एक में एज अ वर्ब यूज हुआ है। डू यू अफ्रेड का मतलब होता है क्या तुम डरते हो, आर यू अफ्रेड का मतलब है क्या तुम डरे हुए हो। वो जो आंसर जहां पर आपको बोलना है आप बोल देना। अगला कमेंट है नरेश का, लिख रहे हैं hello sir, hi Naresh, what is the difference between wanna and wants to? Wanna और वांट्स में क्या फर्क होता है? Thank you so much, thank you so much to you Naresh for this comment. Wanna होता है want plus to is equal to wanna, want to को बोलते हैं शॉर्ट में वाना, और wants plus to is equal to wants to, यानी वांट्स और टू को एक साथ जब मिलाते हैं तो शॉर्ट में बनता है वांट्स टू। जैसे मैं जाना चाहता हूं आई वांट टू गो की जगह I want go, वह जाना चाहती है she wants to go की जगह she wants to go, short form है। अगला कमेंट है मनीष का, लिख रहे हैं सर कलंक या कलंक लगाना को इंग्लिश में क्या कहते हैं? सर प्लीज बताओ भैया, कलंक और या कलंक लगाने को इंग्लिश में कहते हैं स्लर, स्लर, ठीक है। अच्छा अगला वाला है सर हमें अपनी इंग्लिश को इंप्रूव करने के लिए कोई अच्छी नॉवल या कोई और अच्छी सी बुक सजेस्ट करें please. M S M S Dhoni कौन? देखो भैया, अगर आप अपनी इंग्लिश इंप्रूव करना चाहते हैं, कॉन्वर्सेशन इंप्रूव करना चाहते हैं, तो मैं आपको एक बुक सजेस्ट कर देता हूं। बुक का नाम है टाइगर साई। अब आप यहाँ पे फ्रंट पेज, इसका जो कवर पेज है वो देख पा रहे होंगे। और ये मत सोचना मैं कि मैं इसका एडवर्टीजमेंट कर रहा हूं, इस बुक को एडवर्टीजमेंट की जरूरत नहीं है। ये बीबीसी प्रिंटिंग द्वारा प्रिंटेड की गई है, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के द्वारा। साथ ही साथ ये इंडिया की टॉप थ्री यूनिवर्सिटीज में पढ़ाई जाती है फर्स्ट ईयर में, दिल्ली यूनिवर्सिटी में से एक है। तो आप ये खरीद लो, इंग्लिश में मिलेगी ये बुक, हिंदी में नहीं है, इंग्लिश टू इंग्लिश है, लेकिन बहुत ईजी इंग्लिश है और इसको डिजाइन किया गया खासतौर पर इंग्लिश इंप्रूव करने के लिए, कॉन्वर्सेशन इंप्रूव करने के लिए। अगला वाला है मनिंदर कुमार का, बोल रहे हैं what is the full form of o'clock, please give me please give me my answer. कितनी वीडियो बना चुका हूं इस पर, फिर भी आप पूछते हैं बार बार, आ, आप मेरी वीडियो सही से नहीं देख रहे हैं, इसका मतलब प्लीज देखा कीजिए। ओ क्लॉक की फुल फॉर्म होती है of the clock. Four o'clock मतलब फोर ऑफ द क्लॉक, घड़ी के चार बजे हैं, घड़ी में चार बजे हैं। पीयूष पटेल ने क्या है सर रेदर देन का यूज कहां करते हैं, एग्जाम्पल देकर बताइए। रेदर देन का मतलब होता है के बजाय, ये बिल्कुल वैसे ही काम करता है जैसे इंस्टीड ऑफ काम करता है, जैसे तुम्हें नापसंद करने की बजाय मैं तुम्हें पसंद करता हूं, I like you rather than dislike. तो यहां पर रेदर देन का मतलब हुआ के बजाय। संजय कुमार ने लिखा sir what is the difference between super, wonderful, amazing, outstanding, please tell me Sunday at quiz questions class जो भी है। देखो संजय, आपने जितने भी ये पूछे हैं वर्ड्स, ये सब एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं, यानी कि एक ही कैटेगरी के हैं। ये सारे इस्तेमाल होते हैं दूसरों की तारीफ करने के लिए, दूसरों का बढ़ावा देने के लिए। तो अलग मतलब नहीं, सबका यही मतलब है, वाह, अरे वाह, बहुत बढ़िया। ये बिल्कुल वैसे ही जैसे हिंदी में भी एक जैसे कई शब्द होता है, अरे वाह बेहतरीन, जबरदस्त, जहर, कतई जहर। तो कुल मिलाकर इन सभी शब्दों का मतलब एक ही है कि आप सामने वाले का हौसला बढ़ा रहे हैं और अच्छा कह रहे हैं, तो कोई फर्क नहीं है, बड़ा कोई सब यूज कर सकते हैं। अगला शाकिब ने पूछा, लिखा है हाउ टू से इंग्लिश जा भाई। Sir how to say in English जा भाई, जा भाई कैसे बोले इंग्लिश में? देखिए ये जो सवाल है आपका ये इनफॉर्मल लैंग्वेज है, यानी कि हमारी कच्ची भाषा हिंदी में आप ऐसे बोलते हैं क्या कर रहा है, अरे चला जा भाई क्यों दिमाग खराब कर रहा है। तो इसे इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? तो इंग्लिश में भी इनफॉर्मल वर्ड्स होते हैं, इनफॉर्मल कन्वर्सेशन होती है। आप इसको ऐसे बोल सकते हैं go dude, go away dude, ऐसे आप बोल सकते हैं। इसका मतलब ये होता है जा भाई। अगला वाला सवाल है श्री गोपाल तिवारी का, बोल रहे हैं कॉन्ग्रेचुलेशंस की जगह कोई दूसरा वर्ड लगा सकते हैं। बिल्कुल आप लगा सकते हैं। कॉन्ग्रेचुलेशंस के अगर आप यूज नहीं करना चाहते हैं तो आप इसकी जगह बोल सकते हैं compliments for you, compliments for you. इस तरीके से आप दूसरे को कॉन्ग्रेचुलेट कह सकते हैं, यानी कि आपने अच्छा काम किया। कॉन्ग्रेचुलेशन बोलने में कोई बुराई नहीं है, नया यूज करना चाहते हैं, कुछ नया ट्राई करना चाहते हैं, आप कॉम्प्लीमेंट्स कर सकते हैं। बनवारी ने लिखा hello sir, I am very impressed from your teaching style. शुक्रिया बनवारी जी, आप मेरे टीचिंग स्टाइल से इंप्रेस्ड हैं। Sir what is the meaning of patent, please do choose this question. इस क्वेश्चन को जरूर चूज कीजिएगा। पेटेंट का मतलब क्या होता है? देखिए पेटेंट का मतलब होता है असली, ओरिजिनल, यानी कि कोई ऐसी चीज जिसका कॉपीराइट किसी और ने ना ले रखा हो, यानी उसका ओरिजिनल हकदार हो, पेटेंट चीज हो, असली चीज हो, जो साफ के बता तो दिया, समझ गए होंगे, मतलब ओरिजिनल को पेटेंट कहते हैं, जिसका हक किसी एक के पास हो। अगला वाला सवाल है हर्ष का, बोल रहे हैं सर is time is time the verb, I listen someone people say timing is changed. अच्छा हर्ष का सवाल मैं समझ गया, ये कह रहे हैं क्या टाइम वर्ब है, क्योंकि मैंने लोगों को कहते हुए सुना है टाइमिंग इज चेंज्ड। देखिए वैसे तो टाइमिंग इज चेंज्ड की जगह आप ऐसे ही बोल सकते थे द शेड्यूल इज चेंज्ड, और ये टाइमिंग इज चेंज्ड में टाइमिंग शब्द या टाइम शब्द एज अ वर्ब यूज नहीं हुआ है, एज अ नाउन यूज हुआ है, लेकिन हाँ टाइम को एज अ वर्ब भी यूज किया जा सकता है। अगला सवाल इंस्टाग्राम पे मुझसे पूछा था प्रजापति ने, बोल रहे sir I am very big fan of you sir, please give me tips how to start communication with people. मुझे कुछ टिप्स दीजिए जिससे मैं लोगों से कम्युनिकेशन स्टार्ट कर सकूं, बातचीत करना इंग्लिश में। प्रजापति जी देखो भाई, सबसे पहली बढ़िया चीज यही है, आजकल मोबाइल फोन सबके हाथ में होता है और व्हाट्सएप एक, एक कम्युनिकेशन का ही माध्यम है, लोगों से आप बातचीत कर सकते हैं, तो वहां से आप स्टार्ट कीजिए। इसके अलावा आप अपने दोस्तों से वीडियो कॉल के जरिए इंग्लिश में बात करने की कोशिश कीजिए और धीरे धीरे आपका स्टेमिना और आपकी जो झिझक है वो बढ़ जाएगी, स्टेमिना बढ़ जाएगा, झिझक खत्म हो जाएगी आई मीन. और इस तरीके से आप अपनी कॉन्वर्सेशन अच्छी कर सकते हैं। अच्छी अच्छी किताबों का भी यूज कीजिए, न्यूज़पेपर जरूर पढ़ा कीजिए और कॉन्वर्सेशन में लेटेस्ट जो टॉपिक्स हैं उस पर डिबेट करने की कोशिश किया कीजिए किसी अच्छी इंग्लिश बोलने वाले से। एक और सवाल है, ये फहद खान का लिख रहे हैं सर, इंस्टाग्राम पे इन्होंने पूछा था सर मैं कौन सी इंग्लिश सीखूं, ब्रिटिश या अमेरिकन, कौन सी इंग्लिश ज्यादा अच्छी है? तो फहद भाई आप कंफ्यूज मत होइए, एक्चुअली इंग्लिश ब्रिटिश या अमेरिकन ज्यादा फर्क बिल्कुल भी नहीं है, आप कोई सी भी सीख लीजिए, दोनों ही बंदे समझ जाएंगे। ऐसा नहीं है कि अमेरिकन सीख ली तो ब्रिटिश वाले नहीं समझ सकेंगे या ब्रिटिश सीख ली तो अमेरिकन नहीं समझ सकेंगे, दोनों समझ जाएंगे। छुटपुट डिफरेंट है, एक दूसरे वर्ड में डिफरेंस होता है छोटा मोटा, वो आपको इंग्लिश सीखने के बाद खुद ब खुद पता चल जाएगा, तो टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है।
अगला सवाल आकाश ने पूछा है, सर इंटरनेट पर आजकल कंट्रोवर्सी चल रही है YouTube vs TikTok, आप किसकी तरफ हैं? आप भी टिकटॉक पर वीडियोस बनाते हैं? ओ, वो बहुत बढ़िया सवाल पूछा। हाँ जी, वाकई में मैं टिकटॉक पर वीडियोस भी बनाता हूं और आजकल यूट्यूब पे और हर जगह कंट्रोवर्सी चली है कि यूट्यूब कंटेंट ज्यादा अच्छे होते हैं या टिकटॉक के ज्यादा कंटेंट अच्छे होते हैं। तो सबसे पहले मैं अपने बारे में क्लैरिफिकेशन दे देता हूं। मैं टिकटॉक पर वीडियोस जरूर बनाता हूं, लेकिन स्पेशली टिकटॉक के लिए नहीं बनाता हूं। मैं अपने यूट्यूब के लिए शॉर्ट वीडियोस बनाता हूं, पहले वहां अपलोड करता हूं, उस वीडियो को वापस मैं टिकटॉक पर अपलोड करता हूं। स्पेशली वो शर्ट बदलने वाली, वो नहाकर रोने वाली या कॉपी करने वाली वीडियोज मैं टिकटॉक पर नहीं बनाता हूं। So I am not a TikToker, मैं सिर्फ उसको अपने कंटेंट को स्प्रेड करने के लिए, शेयर करने के लिए यूज करता हूं। दूसरी चीज यह है कि कंट्रोवर्सी चल रही है, हाँ जी, बहुत बड़े बड़े यूट्यूबर्स ने इस पर वीडियोस बनाई हैं, जैसे कि अभी अपने अजय नागर भाई हैं या फिर अपने गौरव तनेजा हैं, और भी बड़े बड़े यूट्यूबर्स हैं जिन्होंने इस पर वीडियोस बनाई हैं और उन्होंने आ, काफी ज्यादा मतलब इस पर अपनी अपनी बात रखी है। तो मैं भी इस पर अपनी बात रखना चाहूंगा और मैं स्वीकार करता हूं या एक्सेप्ट करता हूं कि हाँ, या टिकटॉक पर क्रिंज है। क्रिंज आप समझते हैं ना किसे बोलते हैं, मतलब फालतू की वीडियोस, बकवास वीडियोस, क्रिंज है। मैं ये नहीं कहता हूं कि वहां पर टैलेंट नहीं है, टैलेंट भी है, लेकिन क्रिंज ज्यादा है, यानी कि ऐसी वीडियोस ज्यादा है जो फालतू की और बकवास में पॉपुलर हुई पड़ी है, वो मतलब उनका कोई तुक नहीं है, बेतुकी वीडियो है, मतलब आप कुछ भी देख रहे हैं, समोसा खाते हुए चाय ले लो या ये बोल दिया या वो बोल दिया बोल दिया और बस पॉपुलर हो गए। तो क्रिंज ज्यादा है, उस पर हार्डवर्क कम है, और हार्डवर्क जो करते हैं वो अपने हार्डवर्क का फल उन्हें मिल रहा है, वो लोग हार्ड वर्किंग है। लेकिन यूट्यूब पर टिकटॉक से ज्यादा हार्डवर्क है। वाकई में यूट्यूब के लिए एक सेट की जरूरत होती है, बाकायदा एक स्क्रिप्ट की जरूरत होती है और आपको बहुत हार्डवर्क करना पड़ता है, बल्कि जबकि इसके कंपैरिजन में टिकटॉक पर ये सारा हार्डवर्क जो है इतना नहीं करना पड़ता है। तो मैं I always support YouTube. अब यूट्यूब पे मैं अपना रीजन भी देता हूं, अभी जो मैंने बोला वो रीजन नहीं है। यूट्यूब को सपोर्ट करने का सिर्फ एक ही रीजन है कि ये चाइल्ड फ्रेंडली है, यानी कि चिल्ड्रन के लिए, बच्चों के लिए जो है बहुत अच्छी चीज है। इस पर कोई भी ऐसा कंटेंट आपको नहीं मिलेगा जो बच्चा, जिसे आप चाहें कि बच्चे ना देखें। बल्कि टिकटॉक पर आप स्क्रॉल करते जाइए, बच्चे बैठे हैं, बूढ़े बैठे हैं, मम्मी बैठी है, पापा बैठे हैं, सब कुछ मिलता है उस पर। तो इसलिए मैं उसको सपोर्ट नहीं करता हूं। तो गाइज ये थी आज की वीडियो संडे कमेंट बॉक्स के ऊपर। I am sure आपको वीडियो पसंद आई होगी। आप भी मुझे कमेंट्स में बताइएगा और आपको क्या लगता है कि ये कंट्रोवर्सी और कितना ऊपर जाएगी और आप किसके सपोर्ट में हैं। मायने नहीं रखता है, मायने रखता है कि आप हार्ड वर्कर के सपोर्ट्स में रहें, जो हार्ड वर्क करते हैं, मेहनत करते हैं, चाहे वो टिकटॉक पर हो चाहे वो यूट्यूब पर हो। ठीक है, चलो फिर ठीक है, बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं अगले रविवार। I mean कल आऊंगा वीडियो लेकर, लेकिन संडे कमेंट बॉक्स में मिलते हैं next Sunday. Bye bye, take care.